तो जैसे नमीर दोस्तों आज की वीडियों हम बात करने वाला है मोटो जी 45 5G स्मार्टफोन के बारे में जो कि आपके सामने प्रजिन किया जार रहे और इसके साथ मिलेगा आपको USB टाइप जो की एस लेकर झी टक टाइप सी केबल है ठीक है और यह जो मुबाल फोन है, आपको 182 वजन में, 182 ग्राम का वजन मिलेगा जिसमें आपको 3.5 फाइप माल जैक मिलेगा, ठीक है और इसके साथ आपको USB Type-C मिलेगा जो कि आपके सामने present किया गया है देख सकते हो और इसमें आपको speaker grill मिलेगा जो कि 3 layer में बटा हुआ है ठीक है और इसमें आपको volume rockers मिलेगा जो कि आपको left type में बना हुआ है और इसमें आपको noise conclusion microphone मिलेगा जो कि बहुत ही बड़ी है ठीक है और यहाँ पर देख सकतो SIM card tray मिलेगा जो कि इसके bagage side में उपलब्द होता है ठीक है और यहाँ पर IP number 52 rating मिलेगा जो कि waterproofing के लिए अच्छा होता है और दोस्तों यह जो mobile phone है आपके लिए 6.5 HD plus है जो कि IPS LCD display है जिसमें 120 storage का refresh rate है और 580 का neat peak brightness है जो कि आपके लिए बहुत ही अच्छा है और यह जो brightness है आप अपने हिसाब से up and down कर सकते हैं ठीक है जो कि 580 neat brightness है और इसमें आपको processor मिलेगा Snapdragon 6 Gen 3 6 NM का जो कि segment fastest of 5G processor है जो कि बहुत ही बढ़ी है जो आपके समने प्रिजन किया गया है ठीक है और यहाँ पर दे सकते हो इसमें जो RAM है 4 GB करेम है 8 GB करेम है जिसमें आपको 160 GB का storage मिलेगा जो कि UFS 2.2 का है जो कि बहुत ही बढ़ी है ठीक है और दोस्तों यहाँ पर आपको 5000 इमिज का battery power मिलेगा और 20 Watt का wired charging मिलेगा जो कि 10,000 रुपए के अंतरगत बहुत ही अच्छा ही smartphone है ठीक है यहाँ पर आपको एक years का major update मिलेगा जो कि बहुत ही बढ़ी है और इसके साथ आपको तीन साल का security update भी मिलेगा जो कि 10,000 रुपए के अंतरगत बहुत ही अच्छा है ठीक है इसका जो connectivity है आपको 13 5G band मिलेंगे ठीक है वो nr support मिलेगा डवल 4G sim मिलेगा और wifi 5G मिलेगा और bluetooth 5.1 मिलेगा जो कि 10,000 रुपए में इतना ज़्यादा मिलने के लिए बहुत थी एक फ्लेक्सिफ फॉन समझे इसको ठीक है और इसमें 2 मेगा फिक्सल का माइक्रो फेंग रहा होगा और 50 मेगा फिक्सल का में केमरा जिसमें 16 मेगा फिक्सल का फ्रेंट केमरा होगा जो कि बहुत बड़ी